हेलो स्टूडेंट्स, मैं Anshu Saxena आपका अपने इस यूट्यूब चैनल में स्वागत करती हूँ। आज हम लोग जिस एल्गी को पढ़ेंगे वो है oscillatoria. आप ये फोटोग्राफ देख सकते हैं। oscillatoria साइनोफाइसी का मेंबर है, ब्लू ग्रीन एल्गी में आता है और जनरली हमने देखा देखा है काई जिसको हम कहते हैं, पानी के पास में, जहाँ पर पानी नल वगैरह के पास में जो ग्रीन ब्लू ग्रीन कलर की स्लिपरी सी काई इकट्ठी होती है वो अधिकतर oscillatoria होती है। इसके अलावा पॉन्ड्स के अंदर, स्ट्रीम्स के अंदर, रेनी सीज़न में, लेक्स के अंदर या फिर पॉल्यूटेड पानी के अंदर भी oscillatoria दिखाई देती है। और नदियों के या पॉन्ड्स के या चट्टानों के ऊपर जो स्लिपरी मिट्टी होती है, चिकनी मिट्टी होती है, डैम्प सॉइल होती है, गीली मिट्टी, उसके अंदर भी इसकी थिन लेयर पाई जाती है। कई बार पॉन्ड्स के बॉटम के अंदर, तली में भी oscillatoria पाया जाता है। oscillatoria प्रोलिफिका एक प्लैंक्टोनिक स्पीशीज़ है और हॉट वाटर स्प्रिंग के अंदर oscillatoria की टेरिब्री फॉर्मिस स्पीशीज़ पाई जाती है। सलाइन स्पीशीज़ होती हैं oscillatoria सेलिना और oscillatoria लिमोजा। तो सलाइन वाटर के अंदर, हॉट वाटर के अंदर और नॉर्मल फ्रेश वाटर के अंदर ये पाई जाती हैं। oscillatoria का कोई स्पेसिफिक कलर, वैसे तो ब्लू ग्रीन एल्गी है लेकिन उसकी कुछ स्पीशीज़ रेड कलर की होती हैं, कुछ ब्लू कलर की होती हैं, कुछ कलरलेस होती हैं। जैसे oscillatoria प्रोलिफिका रेड कलर की होती है, फॉर्मोजा स्पीशीज़ ब्लू कलर की होती है और एंगुस्टा जो है वो कलरलेस होती है। और इंडिया में लगभग 105 स्पीशीज़ oscillatoria की पाई जाती हैं, जिनमें से Oscillatoria formosa, angusta, sancta, princeps, chlorina और decolorata. ये कॉमन स्पीशीज oscillatoria की इंडिया में पाई जाती हैं। Now let us study the systematic position of this algae. Class इसकी साइनोफाइसी है, जिसमें ब्लू ग्रीन एल्गी भी, जिनको ब्लू ग्रीन एल्गी कहते हैं हम। Order Nostocales, family Oscillatoriaceae, genus Oscillatoria. So this is about the systematic position of Oscillatoria. Now if we see the structure of the thallus, इसके थैलस को हम ट्राइकोम बोलते हैं, जो कि एक फिलामेंट होता है जिसकी कोशिकाएँ समान आकार और समान साइज़ की होती हैं। सिर्फ ऊपर वाली जो सेल है, जिसको कि हम एपिकल सेल कहते हैं, उसको छोड़कर वो एक डोम शेप्ड होती है या फिर पॉइंटेड होती है। उसकी शेप्स अलग-अलग स्पीसीज़ में अलग-अलग होती हैं। और सेल्स जैसे कि आपको इस फिगर में दिखाई दे रही हैं, सेल्स की लंबाई तो कम होती है लेकिन चौड़ाई अधिक होती है। तो this is about the structure. ऊपर वाली जो सेल है उसको हम कैलिप्ट्रा कहते हैं। उसमें एक calyptra is a thickened membrane, एक झिल्ली होती है जो कि मोटी होती है, जिसको कि हम कैलिप्ट्रा कहते हैं। और ट्राइकोम्स जो होते हैं या तो नेकेड होते हैं, यानी कि उनके ऊपर कोई लेयर नहीं होती, अन्यथा उनके ऊपर जिलेटिन की शीथ होती है जो उसको स्लिपरी बनाता है। अगर हम इसकी सेल का स्ट्रक्चर देखें तो oscillatoria की जो सेल है उसके बाहर की तरफ सेल वॉल होती है जो कि प्लाज्मा लेमा के बाहर होती है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन आपको दिखाई दे रही है, उसके this is the plasma membrane. उसके बाद ये सेल वॉल है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर जो सेल वॉल है वो चार लेयर्स की बनी होती है। ये जनरली ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया से रिजेंबल करती है और L one, L two, L three और एल फोर चार रीजन्स होते हैं। और ये मेनली म्यूकोपेप्टाइड्स की बनी होती है जिसके साथ में कार्बोहाइड्रेट्स, एमिनो एसिड्स और फैटी एसिड्स होते हैं।
एल वन और एल थ्री लेयर्स अगर हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में देखें तो एल वन और एल थ्री लेयर्स जो हैं वो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपेरेंट होती हैं, जबकि एल टू और एल फोर लेयर्स होती हैं वो इलेक्ट्रॉन ओपेक होती हैं। और सेल वॉल के अंदर जो फाइब्रिल्स होते हैं उन फाइब्रिल्स के के कॉन्ट्रैक्शंस के कारण ही oscillatoria में ग्लाइडिंग movement होता है। वो बार बार कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, बार बार एक्सपेंड होते हैं, जिसके कारण oscillatoria ग्लाइडिंग movement करता है। सेल वॉल का ये जो स्ट्रक्चर है ये टिपिकल प्रोकैरियोटिक टाइप का स्ट्रक्चर होता है। इसका जो प्रोटोप्लास्ट होता है वो दो तरह के हिस्सों में बटा होता है, एक तो सेंट्रोप्लाज्म और दूसरा क्रोमोप्लाज्म। क्रोमोप्लाज्म जो है वो बाहर वाला होता है जो कि पेरिफेरल होता है और इसमें पिगमेंट्स थाइलाकॉइड प्लेट्स पाई जाती हैं। So the pigmented part is the peripheral part जो कि बाहर की तरफ होता है। ये बाहर वाला जो है वो क्रोमोप्लास्ट हो गया और अंदर वाला जो सेंटर की तरफ होता है वो सेंट्रोप्लाज्म होता है। अब अगर हम क्रोमोप्लास्ट को देखें तो जो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स होते हैं वो थाइलाकॉइड प्लेट्स की सरफेस के ऊपर पाए जाते हैं। ये देखेंगे आप, थाइलाकॉइड प्लेट्स बनी हुई हैं। These are thylakoid plates. ये थाइलाकॉइड प्लेट्स बनी हुई हैं जो ट्यूबुलर स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रही हैं। इनकी सरफेस के ऊपर प्लास्टिड्स पाए जाते हैं। तो ये मेम्ब्रेन बाउंड बाउंड प्लास्टिड्स होते हैं, जैसे कि यूकैरियोटिक सेल्स के अंदर तो प्रॉपर क्लोरोप्लास्ट होता है, लेकिन प्रोकैरियोटिक सेल है क्योंकि क्लोरोप्लास्ट इसके अंदर नहीं पाया जाएगा, इसलिए थाइलाकॉइड प्लेट्स होती हैं और इनके अंदर सी फाइकोसाइनिन और सी फाइको एरिथ्रिन दूसरे पिगमेंट्स के साथ साथ पाया जाता है। So this is the characteristic feature of cyanophycean cell और साइनोफाइसियल फाइसियन पिगमेंट्स। अब जो फ्लोटिंग स्पीशीज़ होती हैं उनके अंदर कुछ राउंड और खोखले सिलेंडर या ट्यूबुलर गैस वेसिकल्स होती हैं जो कि साइटोप्लाज्म में पाई जाती हैं।
These are the gas vesicles, you can see ये गैस वेसिकल्स, वेसिकल्स हैं। ये आपको गैस वेसिकल्स दिखाई दे रही हैं। अब गैस वैक्यूल्स अधिकतर लो लाइट इंटेंसिटी में बनती हैं, जबकि फिलामेंट्स पॉन्ड की बॉटम में आ जाते हैं। और because of these gas vacuole vesicles, या गैस वैक्यूल्स, उनके अंदर हवा भर जाती है, उनमें बायोन्सी आ जाती है और ट्राइकोम सरफेस पे आ जाते हैं पानी की। और जैसे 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 ही ये ऊपर पहुँचते हैं तो उसके बाद में ये, जो वैक्यूल्स हैं ये बर्स्ट हो जाती हैं। क्यों बर्स्ट हो जाती हैं? हाई लाइट इंटेंसिटी पड़ती है। जब गैस वैक्यूल्स के ऊपर ज़्यादा लाइट पड़ती है on the surface of the pond तो वो बर्स्ट हो जाती हैं और फिर से वो जो फिलामेंट है या ट्राइकोम है वो नीचे बैठ जाता है। तो इस तरीके से ट्राइकोम नीचे और ऊपर आता जाता रहता है। कुछ एंगुलर पॉलीहेड्रल बॉडीज़ होती हैं जो कि सेंट्रोप्लाज्म के पास में होती हैं और ये कार्बोक्सीसोम्स को स्टोर करती हैं और इन कार्बोक्सीसोम्स के अंदर carbon dioxide fixing enzymes ribulose one five diphosphate होता है। These are carboxysomes you can see here. इनके अंदर रिबुलोज वन फाइव डाइफॉस्फेट पाए, कार्बोक्सिलेज एंजाइम पाया जाता है। इसके अलावा कुछ स्फेरिकल पॉलीफॉस्फेट बॉडीज़ भी इसके अंदर पाई जाती हैं जिनके अंदर फॉस्फेट स्टोर होता है। ये बॉडीज़ यंग सेल्स में एब्सेंट होती हैं, लेकिन मैच्योर सेल्स के अंदर पॉलीफॉस्फेट बॉडीज़ पाई जाती हैं। You can see here these are. इसके अलावा इसमें अल्फा ग्रेन्यूल्स होते हैं। कुछ एक्टिवली फोटोसिंथेसाइजिंग सेल्स होती हैं जिनको कि जिनमें पॉलीग्लूकोन ग्रेन्यूल्स भी पाए जाते हैं थाइलाकॉइड्स के बीच बीच में। ये देखिए, ये थाइलाकॉइड प्लेट्स, ये थाइलाकॉइड प्लेट्स, इनके बीच में ये जो गोल गोल स्ट्रक्चर्स हैं, these are polyglucon granules. Centre region में सेंट्रोप्लाज्म होता है या न्यूक्लियोप्लाज्म कहते हैं, और ये यूकैरियोट्स के न्यूक्लियस की तरह से स्टेन लेता है। इसके अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलाई एब्सेंट होती है। ये बहुत शार्पली डिफ्रेंशिएटेड नहीं होता है और ये इसका प्रोकैरियोटिक कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। नाउ अब हम देखते हैं movement ऑफ oscillatoria, लेकिन उससे पहले growth के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। Oscillatoria के अंदर growth जो होती है वो इंटरकैलरी होती है। कुछ में कुछ अधिकतर एल्गी में एपिकल growth होती है, but in case of Oscillatoria intercalary growth होती है। सेल डिवीजन मीडियन कंस्ट्रक्शन होने से होता है, जैसे कोशिका की जो सेल वॉल है उस सेल वॉल में एक कंस्ट्रक्शन बनेगा जो कि, जो पेरीप्लाज्म जो है उससे सेंट्रोप्लाज्म की तरफ बढ़ेगा और एक सेल दो में विभाजित हो जाती है। दो इनर वाल लेयर्स एल वन और एल टू वो ग्रो करती हैं टुवर्ड्स the ring जैसे फैशन के अंदर अंदर की तरफ मूव करती हैं। कौन सी? L one and L two, और थाइलाकॉइड्स को अंदर की तरफ वो पुश कर देती हैं। थाइलाकॉइड्स किसमें? पेरीप्लाज्म में है, तो वो अंदर की तरफ धकेल जाता है और इस तरीके से सेप्टा का फॉर्मेशन होता रहता है और एक सेल दो में डिवाइड हो जाती है। So the growth is intercalary in Oscillatoria. और अधिकतर सेप्टम कंप्लीट नहीं होता है, सेप्टम इनकम्प्लीट रहता है और जो बीच वाला पोर्शन है जहाँ पर कि सेप्टम कंप्लीट नहीं हो रहा है वो पोर्शन जो है वो कहलाता है प्लाज्मोडेस्मेटा, जो कि आसपास की जो सेल्स हैं उनके बीच में साइटोप्लाज्मिक कनेक्शन बनाता है। तो fine interconnections are found in the dividing cells which are termed as plasmodesmata.
तो इस तरह के डिवीज़न को हम प्रिमिटिव माइटोटिक डिवीज़न कहते हैं, जबकि डिवीज़न कंप्लीट नहीं होता है। प्रिमिटिव माइटोटिक डिवीज़न या एमाइटोटिक डिवीज़न कहलाता है। अब एक फिनोमिना है, बड़ा इंटरेस्टिंग सा फिनोमिना होता है oscillatoria में, जिसको कि हम कहते हैं Gaidukov phenomenon. Gaidukov एक साइंटिस्ट थे, 1902 में उन्होंने ये बताया कि oscillatoria की स्पीशीज़ जो होती हैं वो अलग-अलग शेड्स के अंदर और अलग-अलग लाइट्स के अंदर वो अलग-अलग कलर बताती हैं। जैसे कि अगर oscillatoria के ऊपर रेड लाइट पड़े तो वो ग्रीन कलर दिखाता है, ग्रीन लाइट डालें तो रेडिश ब्लू दिखाता है, येलो लाइट डाली जाए तो ब्लूइश ग्रीन दिखाता, दिखाता है वो अपने को। तो इस तरीके से आ, कलर चेंज का जो फिनोमिना है वो इसके लिए इसमें कॉम्प्लीमेंट्री होता है और इसको हम क्रोमेटिक एडेप्टेशन कहते हैं। सो oscillatoria में क्रोमेटिक एडेप्टेशन या Gaidukov phenomenon पाया जाता है, जिसमें अलग-अलग वेवलेंथ की लाइट जब इसमें पड़ती है तो वो अलग-अलग कलर का दिखाई देता है। So these were a few things about the growth and the chromatic adaptations of Oscillatoria. Now let us switch on to the movement of Oscillatoria. दो तरह का movement होता है, एक तो ग्लाइडिंग या creeping movement and then the oscillatory movement. Oscillatoria में जो ये डिफरेंस होता है वो स्पीशीज़ टू स्पीशीज़ वेरी करता है। किसी में ग्लाइडिंग या क्रीपिंग movement होता है, किसी में ऑसिलेटिंग movement होता है। लेकिन इसके अलावा कुछ एनवायरमेंटल फैक्टर्स भी होते हैं, कुछ केमिकल फैक्टर्स होते हैं जो कि इसके movement के मोड को रिफ्लेक्ट करते हैं। जैसे कि टेम्परेचर है, पीएच है, विस्कोसिटी है मीडियम की जिसके अंदर वो उग रहा है, और लाइट इंटेंसिटी है। So light, temperature, pH and viscosity of the medium, these, these are a few factors which affect the way of movement of Oscillatoria. Gliding movement को अगर हम देखें तो जब ट्राइकोम रिदमिक movement किसी सॉलिड सरफेस पे करता है कोई सॉलिड सरफेस है, उसमें एक रिदमिक movement, आगे बढ़ता है पीछे आता है, आगे बढ़ता है पीछे आता है, ग्लाइड करता है। ऐसा movement और कोई ऑर्गन भी नहीं दिखाई दे रहा कि भाई जिसके कारण वो चल रहा हो। तो इस तरीके का आगे पीछे मूव करने वाला जो movement है, this is called as the gliding movement. इस movement में उसकी शेप में कोई परिवर्तन नहीं होता और ये movement म्यूसिलेज शीथ के अंदर होता है। शीथ जो होती है, म्यूसिलेज की शीथ जो इसके चारों तरफ होती है, वो सबस्ट्रेटम के ऊपर चिपक जाती है, किसी भी आधार पे चिपक जाती है और ट्राइकोम उसके अंदर मूव करता है। और ग्लाइडिंग जो होता है वो हमेशा longitudinal axis of the trichome के की सीध में होता है। ट्राइकोम का जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है उसी में वो आगे पीछे मूव करता है। कुछ स्पीशीज़ में क्या होता है, gliding movement is accompanied by the rotation of the trichome. आगे भी मूव करेगा और ये जो ट्राइकोम है ये रोटेट भी होगा, घूमेगा भी। So this is about the gliding movement. Now the second type of movement is the oscillatory movement. Oscillation क्या होते हैं? When the trichome moves to the left and the right side of the main axis. Trichome का मेन एक्सिस है जिसके इस तरफ मूव करेगा और इस तरफ मूव करेगा। This is the main axis of the trichome. तो इस तरीके से लेफ्ट और राइट में वो जब मूव करता है पेंडुलम की तरह से, या वॉल क्लॉक के अंदर जो पेंडुलम होता है उसकी तरह से लेफ्ट एंड राइट में मूव करता है, तो इसको हम ऑसिलेटिंग movement कहते हैं। And because of the oscillating movement of oscillatoria, the name of oscillatoria has been termed. इसी पे इसका नाम पड़ा है oscillatoria. अब ये जो movement है oscillatoria के लिए, उसके लिए कुछ व्यूज़ दिए गए। कुछ लोगों का ये मानना है कि ये जो movement होता है वो कुछ इनविजिबल सीलिया पाए जाते हैं जो कि oscillatoria के टिप पे पाए जाते हैं। ट्राइकोम के टिप पे यहाँ पर कुछ सीलिया पाए जाते हैं जो कि movement के लिए ज़िम्मेदार होते हैं।
कुछ लोग ये मानते हैं कि जैसे ही जैसे movement होता है तो टिप पर एक छोटा सा पोर होता है, यहाँ एक छोटा सा पोर होता है जिससे कि म्यूसिलेज सिक्रीट होता है और जिसके कारण ये चिकनी हो जाती है और वो movement होता है। So secretion of mucilage through a small pore present on the surface of the trichome is responsible for the movement of oscillatoria. तीसरा है कि जो undulating surface of the trichome जो है वो ही रिस्पॉन्सिबल है movement के लिए। और चौथा व्यू है कि रिदमिक कॉन्ट्रैक्शंस होते हैं ट्राइकोम में सेल की सरफेस पर, जिसके कारण oscillatoria में movement होता है। तो ये चार व्यूज़ थे oscillatoria की, oscillatoria की movement को एक्सप्लेन करने वाले। Now the nutrition, nutrition in oscillatoria. Oscillatoria का जो मेन पिगमेंट है वो क्लोरोफिल ए होता है, लेकिन इसके अलावा एसेसरी पिगमेंट्स होते हैं C phycocyanin and C phycoerythrin. ये जो पिगमेंट्स हैं ये सोलर एनर्जी को ट्रैप करते हैं और स्टार्च और ग्लाइकोजन का निर्माण करते हैं, और ये स्टार्च और ग्लाइकोजन बाद में साइनोफाइसिन स्टार्च और ग्लाइकोप्रोटीन्स में कन्वर्ट हो जाता है। So this is about the nutrition in Oscillatoria. Now the reproduction in Oscillatoria. देखिए oscillatoria के अंदर सेक्सुअल reproduction पाया नहीं जाता और एसेक्सुअल reproduction भी नहीं पाया जाता, सिर्फ वेजिटेटिव reproduction होता है और वो भी दो मेथड से होता है। पहला है बाय हॉर्मोगोनिया और दूसरा बाय फ्रेगमेंटेशन। ट्राइकोम की जब वेजिटेटिव growth होती है ना, तो उस growth में कुछ सेल्स जो होती हैं वो उनके अंदर म्यूसिलेज भर जाता है और डेड हो जाती हैं, और ये सेल्स कहलाती हैं नेक्रीडिया।
जो कि अपनी टर्जिडी टर्जिडिटी ख़त्म कर देती हैं और जो सेल्स हैं, आसपास की जो सेल्स हैं, उनकी तरफ से वो बाय कॉन्वेक्स हो जाती हैं। जो पास की सेल्स हैं वो बाय कॉन्वेक्स हो जाएंगी। ये वाली सेल, ये सेल कॉन्वेक्स हो गई और ये सेल कॉन्वेक्स हो गई, इनकी वॉल। तो ये वाली जो सेल्स हैं जिनके अंदर म्यूसिलेज भर जाता है, these are called as necridia and these are also called as separating discs. और क्योंकि ये डेड सेल्स होती हैं तो ये ट्राइकोम को जब दो, अ, सेपरेटिंग डिस्क्स के बीच वाली जो सेल्स होती हैं उनको हम कहते हैं हॉर्मोगोनियम। अब जब ये सेल्स डेड हो जाएंगी तो पूरे के पूरे ट्राइकोम से इस पोर्शन को डिस्कनेक्ट कर देंगी। हॉर्मोगोनिया बाकी ट्राइकोम से अलग हो जाएगा और अलग होने के बाद इसकी जो टर्मिनल सेल है, see the terminal cell of hormogonium, इसकी इस हॉर्मोगोनियम की जो ऊपर वाली सेल है ये ऐसी हो जाएगी, डोम, डोम शेप्ड हो जाएगी ये सेल, और बाकी बीच वाली सेल्स हैं वो आपस में इंटरकैलरी डिवीजन करेंगी और एक नया ट्राइकोम बना लेंगी। So this is the mode of reproduction of Oscillatoria with the help of hormogonia. Then there is fragmentation. जब पूरा का पूरा फिलामेंट किसी जगह से बीच बीच में से टूट जाए तो क्या होगा, जहाँ से वो टूटा है, जिन खंडों में वो बटा है, उन खंडों में जो ऊपर वाली सेल है वो डोम शिफ्ट हो जाएगी और बीच बाकी जो सेल्स हैं वो आपस में वो फिर से डिवाइड करेंगी और इंटर, अ, सेल्स की संख्या में अभिवृद्धि हो जाएगी और जितने टुकड़े होंगे उतने फ्रैगमेंट्स से नए oscillatoria बनेंगे। So this is all about the structure development of Oscillatoria. Thank you.